दोस्तों नमस्कार। आप हमेशा सुनते हैं कि डॉग हेयर फॉल के पीछे हेयर शेडिंग का रीज़न होता है, जो साल में एक बार होती है, दो बार भी होती है किसी किसी में। इसके अलावा जो रीज़न होता है पेट के कीड़ों का होता है, vitamin, minerals, omega three, omega six, fatty acids की कमी की वजह से भी होता है। तो कई बार आप देखते हैं कि किसी प्रकार का कोई स्किन डिजीज हो गया तो उनमें भी हेयर फॉल्स होते हैं। लेकिन आज के इस वीडियो में ये नॉर्मल बातें हम नहीं करेंगे। तीन ऐसे बहुत ही छुपे हुए ऐसे रीजन मैं आपको बताने जा रहा हूं कि वो वाकई आपको पता ही नहीं चलता और बहुत बड़ा रीजन बन जाता है आपके डॉग में हेयर फॉल का। वो कौन-कौन से रीजन है, अगर मैं उनमें बात करूं और सबसे बड़े रीजन की तरफ बात करूं तो वो है जूस पिलाना। जी हाँ, हम अपने लिए जूस तैयार करते हैं। हमने कहा पाइनएप्पल बहुत अच्छा है, हमने कहा पपाया अच्छा है, हमने कहा मैंगो अच्छा है, तो आप जूस तो बनाते ही हैं और वो जो जूस है वो आप अपने डॉग को भी पिला देते हैं। और यहीं से शुरुआत होती है एक बहुत बड़ी गलती की। जब भी जूस बनाया जाता है उसमें कुछ मीठा जरूर डाला जाता है। जी हाँ, मेरा इशारा है मीठे की तरफ, चाहे वो जूस से आए, चाहे वो चॉकलेट से आए, चाहे वो आइसक्रीम से आए, या फिर किसी अन्य चीज से आए जिसमें हम मिक्स करके कुछ ना कुछ मिक्स करके देते हैं। कई बार तो मीठा डायरेक्ट भी दे देते हैं। तो ये मीठा जो चुपके चुपके जा रहा है ना, ये बहुत ही खतरनाक स्थिति आपके डॉग में पैदा कर सकता है और नतीजा हेयर फॉल हो सकता है। सबसे बड़ा रीजन तो इसे रोकिए भाई, मीठा किसी भी सूरत में नहीं खिलाना है, चाहे वो किसी में मिला हुआ है चाहे वो सीधा है। तो पहला काम तो आप मीठे वाला कीजिए। नमक, नमकीन, तली हुई चीजें वो इसी कैटेगरी में आती है और ये भी इसी तरीके से हमारे डॉग में जाती है। यार थोड़े से क्या हुआ, थोड़ा थोड़ा करते करते वो बहुत ज़्यादा हो जाता है। या अधिकतर हम देखते हैं कि डॉग्स फिर इनके आदी हो जाते हैं। एक बार आप मीठा खिला देंगे ना, वो बार बार मीठे की डिमांड करेंगे, दूसरी चीज़ खाएंगे नहीं। फिर आप सोचते हैं यार कुछ थोड़ा बहुत से क्या होता है। तो यही चीज़ धीरे धीरे आगे करके एक छुपा हुआ रीज़न बनती है हेयर फॉल का। बाल झड़ने लग जाते हैं और बहुत ही खतरनाक स्थिति हो जाती है। अब सेकंड बात अगर मैं करूं तो वो बात है फ्रेंड फूड एलर्जी। कई बार हम फूड एलर्जी को नहीं समझ पाते हैं और ये इतनी खतरनाक होती है कि एक ऐसा डॉग है जिसके लिए दूध, गेहूं की रोटी, सोयाबीन, एग्स, चिकन, मटन कोई खराबी नहीं करता, और उसी के साथ का एक डॉग ऐसा है जिसको कि सोयाबीन भी एलर्जी करती है, दूध एलर्जी करता है, वहीं गेहूं की रोटी एलर्जी करती है। तो भाई ऐसी स्थितियां कभी भी पनप सकती है। तो आपको विशेष ये देखना है कि जो डॉग फूड एलर्जी है वो डॉग से डॉग में वेरी करती है। एक में नहीं हुआ कोई दिक्कत नहीं, वो दूसरे में हो सकती है। तो इसीलिए ये भी एक छुपा हुआ रीज़न बनता है। तो आप अपने नज़दीकी वैट से मिलिए, उनसे सलाह लीजिए कि ये ये चीज़ें मैं खिला रहा हूँ, कहीं एलर्जी तो नहीं कर दे।
तो आप पहले से ही उसकी जांच करवा सकते हैं और एलर्जेंस का पता कर सकते हैं। ये बहुत ही बड़ा रीज़न है जिसको आपको समझना पड़ेगा। अब तीसरा और छुपा हुआ रीज़न जो है वो होता है फ्रेंड हमारी चतुराई। चतुराई क्या करते हैं, थोड़ा सा भी डॉग इधर उधर गंदा हुआ हम उसे तुरंत नहला देते हैं, अरे मैं तो बहुत नहलाने में चुस्त हूँ। तो वहाँ पर जब ऐसे मात्रा में उसे नहलाया जाता है या उसके हेयर्स को ज़्यादा नमी दी जाती है, नहलाना जरूरी नहीं है, कई गीले टॉवल से साफ करते हैं, कईयों के घर पे ऐसी जगह है जहाँ गीलापन है और उस गीलेपन में वो बाहर बाहर जाकर के बैठता है। तो ये जो गीलापन है ना, चाहे नहलाने से कर रहे हैं आप बार बार या फिर जब भी नहलाते हैं उस समय सॉफ्ट टॉवल कई बार इस्तेमाल करते हैं, तो कई बार हेयर ड्रायर इस्तेमाल कर देते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं ना, ये आप रोकिए। तो इनको रोक करके और कर सकते हैं। और बता दूं कि ये जो मैंने चीज़ें बताई है इनका कोई इलाज नहीं है। इलाज एक ही है, उस चीज़ को रोकिए जो एलर्जी कर रही है, उस मैनेजमेंट को रोकिए जो हेयर फॉल के लिए नुकसान कर रहा है। तो आप इस तरीके से हेयर फॉल के जो तीन छुपे हुए रीज़न है उनको दूर कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि डॉग ट्रेनिंग लें, कंप्लीट डॉग ट्रीटमेंट के बारे में सीखें, जानें, तो आप भाई सारी बीमारियों के बारे में हम हमारे डॉग ऑनलाइन सेशन में बताते हैं, जो हर महीने के 11 तारीख से रामावत एनिमल ऐप पर शुरू होता है। इसके अलावा वहाँ पर वेट ये डॉग डिजीज़ में सेक्शन में वहाँ फ्री लाइव भी होता है। रात को मैं लाइव आता हूँ 10 बजे, तो आप अगर चाहें तो वहाँ पर भी ज्वाइन हो करके और जो भी आपकी समस्याएं हैं वो बता सकते हैं।